हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चटपटी चटाकेदार paneer haydrabadi की रेसिपी, जो कि चटपटी चटाकेदार बनकर तैयार होता है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस डिलीशियस रेसिपी को कैसे बनाया है। तो एक नॉन स्टिक तवा गरम कर लेंगे। इसमें ऐड कर देना है दो चम्मच घी। घी को अच्छे से गरम कर लेना है। फ्लेम को यहाँ पर ऑन कर लीजिए। और जब घी गर्म हो जाए, यहाँ पर पनीर के पीसेस ऐड कर देना है। तो यहाँ पर हमने लंबाई में कट करके लिया है। तो 250 ग्राम यानी कि 250 ग्राम पनीर है। और इस तरह से हमें फ्राई कर लेना है दोनों साइड से अच्छा सा कलर आने तक। और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई गरम कर लेंगे। दो चम्मच तेल डालेंगे और तेल अच्छे से गर्म होने पर दो बड़ा साइज़ का प्याज लिए थे, चार चार पीस में कट कर लिया है। प्याज को ऐड कर देना है और प्याज को हमें हल्का गोल्डन फ्राई कर लेना है। बस हल्का सा कलर चेंज करना है, बस इस तरह से। अब इसके बाद इसमें डालना है चार हरी मिर्च, कम तीखी वाली है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, दो इंच अदरक का टुकड़ा। अब इन सभी चीज़ों को हमें रोस्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पर हल्का सा पका लीजिए इस तरह से दो मिनट तक। बस यहाँ पर फ्लेम को बंद कर दीजिए और एक मिक्सर जार ले लेंगे। और ये सभी चीज़ें ठंडा होने के बाद हमें मिक्सर जार में ऐड कर देना है। दो मीडियम साइज़ का टमाटर कटा हुआ डालेंगे। एक मुट्ठी हरा धनिया ऐड करेंगे। आठ से दस काजू डालेंगे और इसे हमें पीस कर फाइन पेस्ट बना लेना है। तो देखिए इस तरह से पेस्ट बना लीजिए। फिर उसी कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद तेज़पत्ता, काली मिर्च, हरी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। कुछ सेकेंड इसे पकने दें। फिर इसमें ऐड कर देंगे जो हमने प्याज टमाटर का मसाला तैयार किया है, तो इसे डाल देंगे। थोड़ा सा जार में पानी डालकर मसाले में डाल देंगे ताकि मसाला वेस्ट ना हो। अब इसको हमें अच्छे से भुनना है इस तरह से मिक्स करते हुए, तो अच्छे से भून लीजिएगा। तो इसे हम अच्छे से भून कर बनाएंगे। तो देखिए ये मसाला भूनने लगा है। तो इस तरह से तो इसे हम अच्छे से भूनते जाएंगे ताकि जो मसाला का कच्चापन है वो निकल जाए। तो खूब अच्छे से भून लीजिएगा।
तो देखिए मसाला खूब अच्छे से भुनने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ सूखे हुए मसाले के पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। अब इसे हमें डालकर अच्छे से भुनना है, मसाले से तेल निकलने तक खूब अच्छे से भून लीजिएगा। तो यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच नमक। तो आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालिएगा, जितना आप पसंद करते हैं। अब अच्छे से मसालों को, सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। बीच-बीच में आप चलाते रहें। इसमें हमने काजू डाला है तो कढ़ाई में थोड़ा चिपकता है, तो बीच-बीच में चलाते रहें ताकि मसाले जले नहीं। अब यहाँ पर ऐड कर देना है दो चम्मच मलाई और मसालों के साथ मिक्स करते हुए थोड़ी देर और भूनेंगे। तो यहाँ पर हमने दूध की मलाई ऐड किया है, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो दो से तीन चम्मच दूध की मलाई ऐड कर लीजिएगा। तो रेसिपी पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है, आप देख सकते हैं इसकी रंगत। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा गिलास पानी। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर डालेंगे पनीर जो हमने भून कर रखा हुआ है, तो पनीर डाल देंगे। तो बस इसे हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो बहुत ही आसान तरीके से हैदराबादी पनीर बनकर तैयार हो जाता है। टेस्ट में इसका क्या कहना, जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। अब इसे कवर कर देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। तो चार मिनट बाद देखेंगे pannerkisabji यहाँ पर बनकर तैयार हो गई है। गैस को हम बंद कर देंगे। अब इसमें लगाएंगे एक तड़का, जिससे कि इसका जो कलर है हल्का सा अच्छा आ जाएगा। तो बस एक चम्मच घी गरम कर लेंगे और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे और पनीर के ऊपर इसका तड़का लगा देंगे। कलर बहुत अच्छा आएगा। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से हैदराबादी पनीर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक स्वादिष्ट रेसिपी के साथ।